बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे our environment और दूसरा टॉपिक है social health. Students, an environment is the natural surroundings which help life to grow, nourish and destroy on this planet called the earth. तो हमारा जो पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी है, इस पे हम लोग इसके सराउंडिंग्स को यूज करके, इसके प्लांट्स को यूज करके हम लोग जीवित रहते हैं। Natural environment plays a great role in the existence of life on the earth and it helps human beings, animals and other living things to grow and develop naturally. तो जो ये सराउंडिंग्स है, इन्वायरमेंट है, इसके वजह से ही सारी चीजें डेवलप होती हैं। एक clean environment is very necessary to live a peaceful and healthy life. तो अगर स्वच्छता रहेगी, सफाई रहेगी, तो हम ज्यादा अच्छे से शांतिपूर्ण तरीके से जीवन बिता सकते हैं। Our environment consist of natural resources like water, air, soil and forest. कुछ चीजें हमको गॉड गिफ्टेड मिली हैं, जैसे वाटर भगवान ने दिया है, एयर दिए हैं भगवान, मिट्टी दिए हैं और जंगल दिए हैं। हमें इन सब चीजों को बचाना है, क्योंकि इन्हीं सब चीजों का यूज करके, एयर का यूज करके सांस लेते हैं, वाटर का यूज करके पीते हैं, सॉइल का यूज करके खेती करते हैं, और फॉरेस्ट है, जंगल है, हमको फल देता है, फूल देता है और जंगली जानवर देता है। तो ये चीजें बहुत जरूरी हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए। कुछ लोग, कुछ इंसान इन सब चीजों का बहुत ज्यादा प्रयोग करते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज का। इससे पोल्यूशन फैलता है, प्रदूषण फैलता है। हम लोगों को नेचुरल रिसोर्सेज का प्रयोग कम से कम करना चाहिए ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों के लिए ये बची रहें। तो पहला नेचुरल रिसोर्स है वाटर। वाटर आप जानते हैं, हम लोग पीते हैं, जानवर पीते हैं, प्लांट्स लेते हैं, यानी पृथ्वी पे जो भी लिविंग थिंग्स हैं वो सब के सब वाटर का यूज करते हैं। लेकिन सारे के सारे वाटर हमारे लिए सही नहीं रहते हैं। हमें प्योर वाटर पीना चाहिए, इम्प्योर वाटर नहीं, अशुद्ध पानी नहीं, शुद्ध पानी पीना चाहिए। अशुद्ध पानी पिएंगे तो कई बीमारियां हो जाएंगी, इसीलिए शुद्ध पानी, प्योर वाटर हमें पीना चाहिए।
और आजकल तो बहुत ज़्यादा पानी को शुद्ध करने के यंत्र आ गए हैं, आप लोगों को उनका प्रयोग करना चाहिए। कुछ विधियाँ होती हैं वाटर को शुद्ध करने के लिए, जैसे बॉयलिंग होता है, आप वाटर को लीजिए, बॉयल कर दीजिए। जब आप वाटर को बॉयल करेंगे और इसके बाद उसे ठंडा कर लीजिए, इसके बाद उसे ठंडा कर लीजिए तो वाटर इसके बाद पीने योग्य हो जाता है। और एक तरीका फिल्टर करने का है, आप वाटर लीजिए और उसे फिल्टर कर लीजिए। वाटर को फिल्टर करने से उसमें से जितने डर्ट होते हैं, जर्म होते हैं और ऐसी चीजें होती हैं जो हेल्थ के लिए नुकसान करती हैं, वो फिल्टर हो जाती हैं। ये एक फिल्टर है, ऊपर वाटर है, नीचे चारकोल है, इसके बाद पीस ऑफ क्लोथ और बैंडेज है, सैंड है और पेबल्स हैं, कंकड़ है। इसके माध्यम से वाटर को प्यूरिफाई किया जाता है। ये एक जनरल तरीका है, लेकिन आजकल तो मार्केट में बहुत ज़्यादा प्यूरिफायर, इलेक्ट्रिकल प्यूरिफायर आ गए हैं। हमारे एनवायरनमेंट के लिए सनलाइट बहुत ज़रूरी है। यदि सूरज न हो तो पृथ्वी पे जीवन संभव नहीं है। और हमारा, आपको मालूम है कि जो हमारा सूर्य है वो एक स्टार है, तारा होता है। क्योंकि वो जमीन के करीब है, अर्थ के करीब है, इसलिए वो चमकीला दिखाई देता है। तो the sun appears to be larger and brighter because it is much more nearer to the earth than any other star. सूरज जो है हमारे सबसे नजदीक है पृथ्वी के, इसलिए ज्यादा बड़ा दिखाई देता है। भगवान ने हमें और क्या दिया है? एयर दिया है, हवा। हवा के वजह से ही पृथ्वी पे जीवन संभव है, क्योंकि हवा में ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है और भी बहुत सारी गैसेज हैं। तो हम जब सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं और जब सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ये दोनों चीजें हमारे जीवन में बहुत जरूरी हैं, यानी हवा का महत्व हमारे जीवन में बहुत ज्यादा है। फॉरेस्ट यानी जंगल, ये ग्रीक शब्द फॉरेस्ट से लिया गया है, मतलब आउटसाइड। फॉरेस्ट में क्या होता है? यहाँ पे आपको लकड़ियां मिलती हैं ईंधन के लिए, पेपर मिलता है और पशुओं के लिए चारा मिलता है और हम लोगों के लिए फल फूल मिलते हैं। हम लोगों को जंगल को बचाना चाहिए। हम जंगल को कैसे बचाएँगे? तो यदि मान लीजिए कि किसी कारणवश पेड़ काटना पड़े तो हमें उसी स्थान पर दूसरा पेड़ लगा देना चाहिए।
और उसकी देखभाल करनी चाहिए। पेड़ लगाने के बाद उसके चारों तरफ घेरा बना देना चाहिए, या तो लकड़ी से या तो जाली से। इस तरह पेड़ बचेंगे। यदि पेड़ रहेंगे तो आपके बाढ़ के समय कटाव नहीं होगा और पेड़ों की वजह से मिट्टी जमीन में चिपकी रहती है, सॉइल इरोजन नहीं होता। स्टूडेंट्स, अब हम लोग बात करेंगे social health की, सामाजिक स्वास्थ्य की। सामाजिक स्वास्थ्य बहुत जरूरी है, क्योंकि यदि एक व्यक्ति को कोई रोग होता है तो दूसरे व्यक्ति को रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। Social health is how you get along with other people, how other people react to you, and how you interact with society. It can be difficult for someone with autism to form relationship and make friends due to difficulties with social skills. Autism एक तरह की बीमारी होती है जो कि मस्तिष्क से संबंधित होती है। इसको भी ओवरकम पाया जा सकता है दवाओं के द्वारा। social health इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि जो हमारी बॉडी है, building healthy relationship is a key part of university life. Meeting new friends and maintaining existing friends will ensure that you have a good social support system. तो इसमें ये कहा गया है कि जो आपकी मित्रता है, जो आपकी फ्रेंडशिप है, चाहे यूनिवर्सिटी लाइफ की हो या प्री यूनिवर्सिटी लाइफ की हो, उसमें social health अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कभी आप डिप्रेशन में आ जाएं तो आप इससे बचे रहेंगे यदि आप सोशली हेल्दी रहेंगे। आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मित्र बनाना चाहिए, नए नए लोगों से मिलना चाहिए। इसके लिए आपको improved academic performance, higher self esteem, sense of belonging and purpose, greater happiness, improved mood, reduced stress. यानी ज़्यादा लोगों से दोस्त बनाने से हम लोगों को कई सारी बीमारियों से छुटकारा मिल जाता है। अब सवाल उठता है कि कैसे हम दोस्त बनाएंगे। दोस्ती में बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें होती हैं। सेफ्टी, एक दोस्त से दूसरे दोस्त को सेफ्टी फील होनी चाहिए, सुरक्षा फील होनी चाहिए। ईमानदारी, ऑनेस्टी, ईमानदारी, एक दोस्त को दूसरे दोस्त के प्रति ईमानदार होना चाहिए। एक्सेप्टेंस, स्वीकार्यता होनी चाहिए, एक दोस्त दूसरे दोस्त को स्वीकार होना चाहिए। रेस्पेक्ट, मित्रता में एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए। और एंजॉयमेंट, दोस्ती ऐसी ऐसी हो कि आपको मजा आए, दोस्ती ऐसी नहीं हो जो उबाऊ लगे। तो इस तरह social health के माध्यम से आप कई चीज़ों को, रिलेशनशिप को और कैसे सेटिस्फाई तरीके से जिया जा सकता है जान सकते हैं।
सोशल, सोशली हमको कैरम बोर्ड भी खेल सकते हैं, कबड्डी खेल सकते हैं, और भी कई तरीके के गेम हम सोशल होकर खेल सकते हैं और हमारे सोशल रिलेशनशिप मजबूत हो सकते हैं।